हेई गाईज दिस जो दो मूवी बॉई के फो करतव्य वेलकम टू आर चैनल और दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम बॉलिवोड में रिलीज हुई अंदाज टाइटल की चार फिल्मों के बॉक्स आफिस कलिक्संस और अधर आस्पेक्ट्स के बारे में डिटेल में जानेंगी लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करते हुए औल पर क्लिक कर दीजी ताकि हमारे आने वाले सभी नए वीडियो के नोटिफिकेशन सापको मिलती रहें क्योंकि सिनेमा से जुड़ी ऐसी इंटरस्टिंग, मज़ेदार और इन्फोर्मेटिव कंटेंट्स हम आप सभी के लिए लाते ही रहते हैं और दोस्तों अंदाज टाइटल हमारे दो वीवर्स रामेश्वर हमद जी और दिलदार सलमानी जी ने हमें सज जरूर बताईएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक और सेयर जरूर कीजेगा तो दोस्तों चले सबसे पहले सुरवात करते हैं 1949 में आई अंदाज से अंदाज 26 अगस्त 1949 में रिलीज हुई थी और इस फिर्म को महबूब खान साहब ने किया था और इस फिर्म में नौसाद साहब का म्यूजिक था और फिर्म के गाने मजरूफ सुल्तान पूरी साहब ने लिखे थे और फिर्म में उठाए जा उनके सतम और जूम जूम के नाचो आज जैसे पॉपलर सॉंग्स थे अगर हम बात करें फिर्म के स्टार कास्ट की तो इस फिर्म में दिलिप कुमार साहब, राज कपूर साहब और नर्गिस जी जैसे सूपर स्टार एक्टर्स नजर आये थे अगर हम बात करें फिर्म के बजट की तो तकरेपन साड़े आट से नौ लाग के बजट में बने इस फिर्म ने टोटल सतर लाग का नेट कलेक्श हुई थी, इस फिर्म में संकर जै किसंजी का म्यूजिक था और फिर्म के गाने हसरत जैपूरी साहब ने लिखे थे और फिर्म का म्यूजिक काफी पॉपुलर हुआ जिन में जुन्दगी एक सफर है सुहाना जैसे कल्ट क्लासिक सौंग सामिन है, अगर हम बात करें फिर्म पर या फिर्म हिट साबित हुई थी, इसके बाद आई 1994 की अंदाज या अंदाज 8 अप्रेल 1994 को रिलीज हुई थी, और इस फिर्म को डेविड धवन जी ने डिरिक्ट किया था, और फिर्म में बप्पी लहरी जी का म्यूजिक था, और फिर्म के गाने इंदी वर जी ने ल राज बबबर और कादर खान साब जैसे एक्टर्स नजराये थे, अगर हम बात करें फिर्म के बजट की, तो 3 करोड के बजट में बने इस फिर्म ने टोटल 5 करोड 29 लाग का नेट कलेक्शन किया था, और बॉक्स आपिस पर रहा फिर्म बिलो एवरेज साबित हुई थी, इसके बाद आई 2003 की अंदाज, जो 23 मही 2003 में रिलीज हुई थी, और इस फिर्म को राज कमर जी ने डिरेक्ट किया था, और इस फिर्म में नदीम स्रवाण जी का म्यूजिक था, और फिर्म के गाने समीर सहाब ने लिखे थे, और फिर्म का म्यूजिक बेहत पॉपुलर हु जिन में आज कहना जरूरी है, और फिर्म के टाइटल ट्रेक को काफी जादा पसंद किया गया था, अगर हम बात करें फिर्म के स्टार कास्ट की, तो इस फिर्म में अक्षय कुमार, लारा दत्ता, प्रियांका चोपड़ा और अमन वर्मा जैसे एक्टर्स नजराये थे, औ तो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, तो प्लीज इसे लाइक और सेहर जरूर कीजेगा, चैनल में नए आए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, बैल आइकन को प्रेस करते तब तक के लिए गुडबाय और टेक केर